Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम multiplication के क्वेश्चंस देखेंगे। Multiplication के, जिसमें हम multiply by ten, hundred, thousand इनको करना ईजिली सीखेंगे। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Write the product in the blank box. यहाँ पे हमें प्रोडक्ट लिखना है। प्रोडक्ट मीन्स होता है मल्टीप्लाई। अगर कहीं प्रोडक्ट लिखा हुआ है multiplication की जगह तो इसका मतलब भी मल्टीप्लाई होता है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ब्लैंक बॉक्स में multiplication को फिल करना है। जो यहाँ पे बॉक्स दे रखे हैं इनको हमें फिल करना है। अब फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। एट बॉक्स दे रखा है और यहाँ पे हमें एट हंड्रेड लिख रखा है। मीन्स एट की किसी नंबर से मल्टीप्लाई की गई है जिसमें आंसर आया है हमारा एट हंड्रेड। अगर हम एट की मल्टीप्लाई एट से कर, एट, एट की मल्टीप्लाई अगर हम वन से करते हैं तो हमारा क्या आता है आंसर, एट आता है। लेकिन यहाँ पे एट हंड्रेड है, मीन्स दो ज़ीरो और है, तो इसका मतलब क्या हो गया, अगर हमने इतना देखते हैं पहले हम एट की मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे जो आंसर एट आएगा तो वन से करेंगे। अब यहाँ पे एट हंड्रेड है, मतलब दो ज़ीरो भी लगे हुए हैं, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, टू ज़ीरो ऐड कर देंगे। मतलब है एट की मल्टीप्लाई अगर हम वन हंड्रेड से करेंगे तो हमारा आंसर एट हंड्रेड आ जाएगा। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नाइनटीन की मल्टीप्लाई हम किससे करें जो हमारा आंसर नाइनटीन आ जाए, तो किससे करेंगे, वन से करेंगे। आंसर नाइनटीन आया, सेम डिजिट है आगे वाली। अब यहाँ दो ज़ीरो लगे थे तो हम यहाँ पे दो ज़ीरो ऐड कर देंगे, तो यहाँ पे भी आंसर कितना आ गया, वन हंड्रेड। नेक्स्ट सेम है, थर्टी फाइव की मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे जो हमारा थर्टी फाइव आएगा, तो हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे। अब हाँ, यहाँ पे हमारा आंसर है थ्री हंड्रेड फिफ्टी, तो मतलब ज़ीरो एक्स्ट्रा है, तो ज़ीरो क्या करेंगे यहाँ पे ऐड कर देंगे। नेक्स्ट सेवनटीन multiply ten, seventeen की मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो कितना आएगा, सेवनटीन। यहाँ ज़ीरो दे रखा है तो अब इस आंसर में ज़ीरो ऐड कर देंगे। ऐसे ही सेम टू की मल्टीप्लाई वन थाउजेंड से करना है तो टू की मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो कितना आएगा, ज़ीरो, वो टू, टू की मल्टीप्लाई वन से करी हमने टू और बाकी के थ्री ज़ीरो ऐड कर देंगे। Next forty three multiply hundred, forty three की मल्टीप्लाई पहले वन से करेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर्टी थ्री, वन से मल्टीप्लाई करने पे सेम आता है। अब टू ज़ीरो है तो टू ज़ीरो ऐड कर देंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे लिखा है फाइंड द प्रोडक्ट, मतलब इन ये क्वेश्चंस की हमें मल्टीप्लाई करनी है। अब इन क्वेश्चंस को ऐसे करेंगे, जिन क्वेश्चन के भी लास्ट में ज़ीरो ज़ीरो मतलब एक डिजिट, बाकी के नंबर्स नहीं है, ज़ीरो हैं, उन क्वेश्चंस को करने के लिए हम क्या करते हैं, जो आगे वाला नंबर होता है, मीन्स जैसे यहाँ ट्वेंटी है तो हम यहाँ पे सिर्फ टू को देखेंगे, ये तो ज़ीरो है, बाद में ज़ीरो ऐड कर सकते हैं। टू की मल्टीप्लाई किससे करेंगे, सिक्स से करेंगे, तो टू सिक्स का कितना होता है ट्वेल्व, और ये वाला ज़ीरो यहाँ पीछे ऐड कर देंगे। नेक्स्ट है, अब ये वाला भी ऐसे करेंगे, यहाँ पे कोई डिजिट होती तो पहले हम मल्टीप्लाई इससे करते लास्ट वाले डिजिट से, लेकिन कोई डिजिट नहीं है, ज़ीरो है तो ज़ीरो हम बाद में ऐड कर देंगे। थ्री की मल्टीप्लाई थ्री से करी तो कितना आया नाइन, और ज़ीरो ऐड कर दिया। अब यहाँ पे टू डिजिट और यहाँ पे टू डिजिट, तो हम क्या करेंगे, अगर ट्वेल्व का टेबल आता है तब तो डायरेक्ट लिख सकते हैं, लेकिन अगर नहीं आता तो क्या करेंगे, टू की मल्टीप्लाई फाइव की मल्टीप्लाई पहले टू से करी तो कितना आया टेन, और वन कैरी चला गया। फिर टू की मल्टीप्लाई वन से फाइव, ये फाइव की मल्टीप्लाई वन से करी तो कितना आया फाइव वन ज़ा फाइव और वन सिक्स, यहाँ गया सिक्सटी और ये वाला ज़ीरो ऐड कर दिया। नेक्स्ट करते हैं, यहाँ है दो ज़ीरो है और इन एक एक सिंगल डिजिट है, तो पहले इसकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी और टू ज़ीरो ऐड कर देंगे। ऐसे ही ये भी फाइव टू ज़ा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और लास्ट में ये दो डिजिट्स ऐड हो जाएंगी। नेक्स्ट करते हैं, सिक्स सेवन ज़ा कितना होता है फोर्टी टू और ये टू डिजिट ऐड कर देंगे। है ना सिंपल। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। Thank you.